तो दोस्तों अगर सबसे पहले बात करें 2024 की बिगेस्ट बॉलीवुड ओपनर Stree 2 के बारे में, कॉमेडी हॉरर फिल्म Stree 2 जिसे डायरेक्ट किया है अमर कौशिक ने, और इस फिल्म में हमें देखने को मिल रहे हैं राजकुमार राव, श्रद्धा कपूर, पंकज त्रिपाठी, अपार शक्ति खुराना, अभिषेक बनर्जी और तमन्ना भाटिया। तो भैया बता दें यहाँ पर Stree 2 ने बॉक्स ऑफिस पर पूरी तरीके से धमाकेदार ओपनिंग लेकर और तो और 2024 के जितने भी रिकॉर्ड्स थे वो पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिए। यहाँ तक कि दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि पिछले साल शाहरुख खान की फिल्म जो डंकी आई थी ना, उससे भी बड़ी ओपनिंग श्रद्धा कपूर की फिल्म Stree 2 को मिली है, जिससे ये साबित हो जाता है कि भैया आज के टाइम में फ्रेंचाइजी फिल्मों की कितनी वैल्यू है। वैसे भी इसका फर्स्ट पार्ट इतना बढ़िया था कि सेकंड पार्ट के लिए ऑडियंस काफी ज्यादा बेताब हो रही थी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात की जाए इस फिल्म के कलेक्शन की, तो इस फिल्म के कलेक्शन ने पहले दिन इस साल ऋतिक रोशन की फिल्म फाइटर, जिसने बॉलीवुड की सबसे बड़ी ओपनर का रिकॉर्ड अपने नाम किया था, जिसे तोड़ा था प्रभास की kalki ने। जी हाँ दोस्तों, kalki का हिंदी वर्जन कलेक्शन फाइटर से ज्यादा रहा था, लेकिन यहाँ पर Stree 2 का जो फर्स्ट डे का कलेक्शन है ना, वो kalki के फर्स्ट डे के हिंदी कलेक्शन से भी दोगुना है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि Stree 2 ने बॉक्स ऑफिस पर सबकी उम्मीदों को तहस नहस कर दिया और जितना सबने सोचा था उससे भी कई ज्यादा बेहतर कमाई इस फिल्म की पहले दिन रही। मतलब कि इस फिल्म के कलेक्शन सुनने के बाद आप खुद भी यकीन नहीं करोगे कि एक ऐसी फिल्म जिस फिल्म में सिर्फ हीरोइन है और हीरो राजकुमार राव हैं, उसके बावजूद भी इस फिल्म ने बॉलीवुड के बड़े बड़े सुपरस्टार्स की फिल्मों के सारे के सारे रिकॉर्ड्स कैसे तोड़ दिए। हालांकि बात करें इस फिल्म के फर्स्ट डे के कलेक्शन की, उससे पहले आपको बता देते हैं Stree 2 का भी बजट, स्क्रीन काउंट और रिकवरी। बात करें इसके बजट की, तो Stree 2 का टोटल बजट है 80 करोड़ रुपए, इंक्लूडिंग प्रमोशन भी। और दोस्तों आपको बता दें कि एक ब्रांड वैल्यू होने की वजह से इस फिल्म के जो डिजिटल राइट्स हैं वो 42 करोड़ में बिके हैं, वहीं सैटेलाइट राइट्स 25 करोड़ में, और फिल्म का म्यूजिक तो गजब का था, इसी वजह से फिल्म के म्यूजिक राइट्स भी 8 करोड़ में बिके थे। यानी कि दोस्तों इस फिल्म के प्रोड्यूसर दिनेश विजान ने इस फिल्म के डिजिटल राइट, सैटेलाइट राइट और म्यूजिक राइट्स बेचकर 75 करोड़ की रिकवरी ऑलरेडी कर ली थी। बजट कितना है? 80 करोड़ रुपए। फिल्म रिलीज होने से पहले ही उसने 75 करोड़ जेब में डाल लिए। अब दोस्तों फिल्म जब रिलीज हो गई है तो फिल्म के जो फर्स्ट डे के कलेक्शन है वो इतने हो चुके हैं कि फिल्म का बजट, खर्चा सब निकल चुका है। हालांकि दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म आज तो वर्ल्ड वाइड मार्केट में प्रॉपर तरीके से रिलीज हुई है, लेकिन कल इस फिल्म के पेड प्रीव्यू शो रखे गए थे, जहां पर भी फिल्म ने ऐतिहासिक कमाई की। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि फिल्म के पेड प्रीव्यू शो की कमाई 8 करोड़ 50 लाख रुपए की रही थी। वहीं ये फिल्म आज यानी कि फर्स्ट डे 37 करोड़ 50 लाख रुपए कमा रही है। इसी के साथ दोस्तों Stree 2 का जो फर्स्ट डे का इंडिया नेट कलेक्शन है इंक्लूडिंग <clears throat> paid premiere show का भी, वो हो रहा है 46 करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, फिल्म पहले दिन इंडिया नेट कलेक्शन ही 46 करोड़ रुपए का कर रही है, जिसमें इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 54 करोड़ 70 लाख रुपए का हो रहा है। वहीं दोस्तों फिल्म पहले दिन ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों से 5 करोड़ 30 लाख रुपए की रेंज में कमाई कर रही है। इसी के साथ दोस्तों Stree 2 का जो फर्स्ट डे का world wide box office collection है वो हो रहा है 61 करोड़ रुपए का। बिल्कुल सही सुना आपने, Stree 2 का फर्स्ट डे का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन लगभग 60 करोड़ की रेंज में जा रहा है। दोस्तों सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि Stree 2 के साथ में जो जो फिल्में रिलीज हुई है ना, जैसे mister Bachchan, Thangalaan, double smart Shankar, Vedaa, Khel Khel Mein, इन सब फिल्मों का कलेक्शन अगर मिला लिया जाए तो Stree 2 ने अकेले जितनी कमाई की है उतनी कमाई इन पांचों फिल्मों ने मिलकर पहले दिन की है। तो भैया आप समझ जाइए कि Stree 2 का क्रेज कितना ज्यादा है। और अगर फिल्म को अगर रिव्यूज अच्छे मिल गए और लोगों को फिल्म पसंद आ रही है तो आने वाले दिनों में ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर 100 से 200 करोड़ की कमाई तो बड़ी आसानी से कर जाएगी।